अस्सलाम वालेकुम जी एवरीवन। सो बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट thermal expansion का। आई होप सो के लास्ट लेक्चर से आपको कुछ ना कुछ छोटा मोटा नॉलेज मिल गया होगा thermal expansion का, कि फिनोमेना कैसे होता है, क्या क्राइटेरियाज होते हैं, कैसे चीज़ें एक्सपैंड हो जाती हैं। तो आने वाले जो अब लेक्चर है बेटा ये वाला और इससे नेक्स्ट जो लेक्चर होगा इसमें बहुत सी चीज़ें आपको न्यू सीखने को मिलेंगी। सो आपने बहुत ध्यान से इन लेक्चर्स को समझना है। जी बेटा जी, डिसएडवांटेज कभी एडवांटेज कभी डिसएडवांटेज, कुछ चीज़ों में हमें एडवांटेज होगा बेटा और कुछ चीज़ों में हमें डिसएडवांटेज होगा। सो यहाँ पर जो हम कॉन्सेप्ट को अब एक्सप्लोर करेंगे वो ये है कि किस तरह से ये thermal expansion हमारे लिए हर्डल बन जाता है। अब हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। So in general when matter is is heated it expands and when cool it contracts. ठीक है, मैटर को जब हीट करते हैं तो एक्सपैंड होते हैं, कूल करें तो कॉन्ट्रैक्ट होती हैं। That's mean कि जो जितना ज़्यादा एक्सपैंड करता है स्टूडेंट्स वो उतना ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट भी करता है। ये बात भूलनी नहीं है, मैं बार बार रिपीट करूंगा इसको। Okay, so if the changes are resisted larger force are created which are sometime useful but other times noisiness. तो that's mean कि कुछ चीज़ें हमें हमारे लिए हर्डल होती हैं। सो सबसे बेसिक हर्डल क्या है इसमें, high tension electric cable become loose in summers. जो आप वायर्स, ये जो आपके डिफरेंट पोल्स पे लगी होती हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रही हैं, इनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है स्टूडेंट्स के ये जब हॉट डे में इनमें क्या आ जाती है, इनमें एक लूप सा क्रिएट हो जाता है, ये इस तरह का लूप सा क्रिएट हो जाता है। ठीक हो गया, इसको materials science में फटीग कहते हैं। ठीक हो गया, ये आपको समझना नहीं है, मैं वैसे ही कह रहा हूँ। ठीक हो गया कि मतलब हीट की वजह से जो मटेरियल एक्सपैंड हो जाते हैं, अपनी लेंथ को इंक्रीज कर लेते हैं, उसको हम ये कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, उसको फटीग कहते हैं। डन। लेकिन आपको नहीं समझना, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि बहुत सी इलेक्ट्रिक वायर्स में, इलेक्ट्रिक केबल्स में ये फिनोमेना देखने को मिलता है कि जब आप एक प्रॉपर साइज़ की वायर लेके कनेक्ट कर देते हैं दो पोल से, लेकिन जैसे ही वहाँ पे गर्मियाँ आती हैं स्टूडेंट, समर आता है, तो होता यही है कि वो जो वायर है वो ढीली हो जाती है और अपनी पोजीशन को छोड़ के लटकना शुरू हो जाती है। ठीक हो गया। अब आप कहेंगे सर इसके क्या डिसएडवांटेज है? इसके बहुत से डिसएडवांटेज हो सकते हैं बेटा। कॉमन डिसएडवांटेज ये है कि जब ये कोल्ड मतलब विंटर्स में आपने टाइटली कनेक्ट किया ताकि आपस में मिले ना, समर्स में ये ढीली हो गई, जैसे ही आंधी तूफान आएगा ये एक दूसरे से कोलिजन के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक हो गया। फिर इसकी वजह से इनकी रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि लेंथ इंक्रीज होगी तो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगी। तो दो तीन तरह के कॉन्सेप्ट हैं, आप इसमें यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ओके बेटा जी, नेक्स्ट है कि thermal expansion हमें देखने को मिलती है ख़ास तौर पर bridges पे और जो रेलवे ट्रैक्स हैं स्टूडेंट्स उनमें देखने को मिलती है। अब जो bridges हैं स्टूडेंट्स, इस फिनोमेना को कहते हैं बकलिंग कहते हैं। अगर इमेजिन करो, देखो ये ये ऐसे मेरे हाथ आपस में फिक्स है, ठीक हो गया। अगर इमेजिन करो ये जो मेरे दोनों हैंड है ये मेटालिक मटेरियल के हैं और गर्मी आई उन्होंने एक्सपैंड होना है, तो एक्सपेंशन के लिए इनके पास जगह नहीं है, तो ये क्या होंगे, ये उस जॉइंट से एक्सपैंड होना शुरू हो जाएंगे, बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे जिस एंड से इनको कनेक्ट किया गया है, जोड़ा गया है। ठीक हो गया बेटा जी। अब ये फिनोमेना देखने को मिलता है कि अगर अगर, अगर आप इनके दरमियान स्पेस नहीं रखोगे तो ये ऐसे करके बाहर निकल आएंगे, उस जॉइंट से बाहर निकल आते हैं बेटा जहां से आप कनेक्ट करते हो। ठीक हो गया। सो इससे बचने के लिए ये रेलवे ट्रैक्स में भी देखा गया है और bridges में भी देखा गया है। सो इससे बचने के लिए आप क्या करते हैं कि जहां भी आप मेटालिक पीसेस यूज़ करते हैं, चाहे वो ट्रेल्स की फॉर्म में, चाहे वो कनेक्शंस की फॉर्म में, कहीं भी आप यूज़ कर रहे हैं या रेलवे ट्रैक्स की जगह यूज़ कर रहे हैं, आप वहाँ पे क्या छोड़ देते हैं, कुछ गैप्स छोड़ देते हैं, ताकि अगर मटेरियल एक्सपैंड हो तो उन जो गैप आपने स्पेस छोड़ी है उसको वो क्या कर ले स्टूडेंट्स, बड़ी आसानी से फिल कर ले। तो पाकिस्तान में बेटा आपको ये गैप देखने को मिलते हैं, लेकिन जैसे ही अगर आप फॉरेन कंट्रीज़ में जाएं तो वहाँ पे इस तरह के गैप्स देखने को मिलेंगे। रेलवे ट्रैक में बेटा ये होता है, अगर आपका एक्सपीरियंस हो रेलवे ट्रैक देखने का, तो उसमें इस तरह करके रेलवे ट्रैक्स की बड़ी बड़ी इस, इस तरह करके स्टील्स की स्टील के ट्रैक्स रखे गए होते हैं। ऐसा नहीं होता रेलवे ट्रैक एक ही नहीं होता कि कंटिन्यूसली एक एक शहर से दूसरे शहर जा रहा होगा, बीच में बेटा जॉइंट्स रखे जाते हैं। अब ये जो जॉइंट्स रखे गए यहाँ पे इनको पिवट लगा के और नट्स लगा के इनको टाइटली लॉक कर लिया जाता है बेटा, ठीक हो गया। लेकिन इनके दरमियान में कुछ गैप छोड़ दिया जाता है ताकि समर्स में जब पूरा पूरा दिन इन्होंने सनलाइट में रहना है, टेम्परेचर इनका 70 तक चला जाएगा, 60 80 तक चला जाएगा, तो जब वहाँ पर ये एक्सपैंड हो तो इस मटेरियल को, ये जो स्पेस है ये ये कंप्लीट कर ले। हो सकता है आपका क्वेश्चन हो, सर पता कैसे चलता है कि ये इतना ज़्यादा इतना गैप रखना है, हो सकता है गैप हम कम रखें ज़्यादा एक्सपेंड कर दें। बिल्कुल बेटा, अगर आप ऐसे सोच रहे हो तो वैलिड क्वेश्चन है आपका, लेकिन आपका I guess A to में आप टॉपिक पढ़ेंगे thermal thermal physics में ही आप लीनियर एक्सपेंसिविटी, ठीक हो गया। तो उस कैलकुलेशन से हमें अंदाज़ा होता है कि हम इतनी लेंथ रखेंगे तो इतनी एक्सपेंशन होगी, आ, तो वो कैलकुलेशन हम मैथमेटिकली यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक हो गया, जिससे हम आ, हर किस्म से हर किस्म के रिस्क से बच जाते हैं। जी बेटा, नेक्स्ट डिसएडवांटेज है कि ख़ास तौर पर जो बोन्स हमारी फ्रैक्चर हो जाती हैं वहाँ पे आ, मैं एक minute just to just wait a minute, मैं आपको प्रीवियस स्क्रीन दिखा देता हूँ, शायद मेरी जो पिक है वो आगे आ गई है, देख लीजिएगा। दो पाइप्स हैं, रेलवे ट्रैक्स हैं, then उसके दरमियान गैप रखा गया, ठीक है, इसको ड्रॉ कर लीजिएगा बेटा। ओके जी, नेक्स्ट हम पॉइंट्स पे चल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट बेटा जी हमारे पास ये है कि खास तौर पर जो बोन फ्रैक्चर हो जाती है किसी एक्सीडेंट की वजह से ड्राइवर्स की, ओके, तो वो बोन को अपनी जगह पे लाने के लिए, ठीक है, बोन इमेजिन कर लो दो तीन जगह से टूट गई, अब आपको उस बोन को होल्ड करके रखना है, उसको कोई सपोर्ट देनी है बेटा, ठीक हो गया। तो उसको सपोर्ट देने के लिए क्या किया जाता है, एक मेटालिक प्लेट को बोन के अंदर या बोन के साथ ऐसे रख के पेस्ट करके उसको, उसको नट से, अ, नट्स लगा के उसको होल्ड कर दिया जाता है। क्या मतलब निकला, मैं आसान कर रहा हूँ बेटा। इमेजिन कर लो ये कोई बोन है, अब ये डिफरेंट जगह से टूटी हुई है, ये ऐसे टूटी हुई है, ठीक हो गया। मैं क्या करूंगा, ये मेटालिक लूंगा सपोर्ट, इसको ऐसे कनेक्ट किया, ऐसे कनेक्ट किया, ऐसे कनेक्ट किया, देखो फिंगर साथ कनेक्ट होगी ना बेटा। अब इसके साथ मैं यहाँ पे नट लगा दूंगा, यहाँ पे नट लगा दूंगा, यहाँ पे नट लगा दूंगा, यहाँ पे नट लगा दूंगा। तो बेसिकली मैंने फ्रैक्चर एरिया को सपोर्ट प्रोवाइड की ताकि वो एक दूसरे से ज्वाइन हो जाए और फिर आपस में उनके रिएक्शन होंगे और प्रॉपर वो ग्लू की तरह दोबारा बोन जो है वो आपकी जुड़ जाती है। ठीक हो गया बेटा। अब जो मटेरियल यूज करता हूँ वो ऑब्वियसली मेटालिक होगा और नट्स वगैरह भी होंगे। तो गर्मियों में आपको पता है बॉडी का जो इंटरनल टेम्परेचर होता है वो इन-, वो काफ़ी ज़्यादा हाई भी होता है। अब समर्स में या जब टेम्परेचर शिफ्ट होता है या एनवायरनमेंट आपका चेंज हुआ, सर्दियाँ आई गर्मियाँ आई, तो उसकी वजह से वो जो बोन के साथ आपने मटेरियल लगाया ना बेटा, वो क्या होता है, वो कभी एक्सपैंड होता है कभी कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो जिसकी वजह से आपका एक स्ट्रेस जनरेट होता है उस अफेक्टेड एरिया में, जिसकी वजह से आपको पेन फील हो सकती है बेटा। सो इससे, अ, यहाँ पे भी thermal expansion हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं होता, अ, लेकिन कुछ जगह पे फ़ायदेमंद हो जाता है। जैसे कि स्टूडेंट्स बेटा एडवांटेजेस पढ़ रहे हैं, to open firmly close the metallic jar. ये मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपको एक जार को ओपन करना हो जो कि आपसे खुल नहीं रहा, ठीक हो गया, तो आपने उसको वार्म वाटर के अंदर इमर्स करके रख देना है, तो बड़ी आसानी से ये ओपन हो जाएगा। मैंने तो एक्सपेरिमेंट करके देखा था, आप कर लीजिएगा। ऑल राइट बेटा जी। नेक्स्ट है to fit axle in the wheel expansion is use. मुख्तलिफ टायर्स के अंदर, मुख्तलिफ एक्सल के व्हील के अंदर बेटा एक एक्सल जो है वो इंसर्ट की जाती है, ठीक हो गया। अब अगर एक्सल इस तरह से इंसर्ट की जाए कि उसको, अ, बेसिकली उसी साइज़ की बनाए जिस साइज़ की वो, जिस साइज़ का होल है उसी साइज़ का एक्सल अगर हो, तो चांस होता है कि कहीं पे ज़्यादा झटके वगैरह लगे, जर्क्स लगे, ट्रैवलिंग करते हुए अप एंड डाउन कोई रोड हुआ तो वहाँ पे वो जो एक्सल है वो व्हील से बाहर निकल ना जाए। तो हम हमेशा क्या करते हैं कि या उस ओपनिंग को क्या करते हैं, उस ओपनिंग को, आ, कम ओपन करते हैं, मेरी बात I hope so समझ गए होंगे आप, और जो एक्सल है उसको आप थोड़े ज़्यादा थिकनेस की रख देते हो, ठीक हो गया। अब इस एक्सल को हीट करते हो, ये एक्सपैंड होता है, उसको इसको हथौड़े मार के हैमरिंग करके इसको इसके अंदर इंसर्ट करते हो, सडन कूलिंग करते हो, ये दोबारा से कॉन्ट्रैक्ट होता है, दोबारा से अपनी साइज पे आता है, जिसकी वजह से ये यहीं पे क्या हो जाता है बेटा, फिक्स हो जाता है। ये देखिएगा, ये, ये एरिया क्या है बेटा, ये एरिया है, आ, ये एरिया क्या है, wait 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 just wait, मैं पेन सेलेक्ट कर लूँ, ओके। ये एरिया है, आ, इतना सा एरिया है, इसके अंदर हमने ये जो एक्सल है ये इंसर्ट करना है और ये बड़ी आसानी से हो भी, हो भी जाएगा, ठीक हो गया।
अच्छा, अब ज़रा ध्यान से देखिएगा, मैं मैं एक मिनट थोड़ा सा गलत बोल रहा हूँ, ज़रा ध्यान से प्लीज़ देखिएगा। इस इस एक्सल को इसके अंदर इंसर्ट करना है, फिट करना है, तो इसको क्या किया जाता है, इसको सडन कूलिंग की जाती है, जिसको हम कहते हैं लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर सडन कूलिंग की जाती है। जब कूल करते हैं बेटा, ये मटेरियल क्या करता है, कंप्रेस होता है, पतला हो जाता है, तो इसके अंदर फिट करके इसको दोबारा नॉर्मल टेम्परेचर पे ले आते हैं, जिसकी वजह से ये दोबारा एक्सपैंड होता है और वहीं पे फिक्स हो जाता है। ठीक हो गया। इसका एक और बेहतर तरीका है बेटा ये भी है कि हम व्हील बनाएं और उसकी ओपनिंग कैसे रख दें, ऐसे रख दें। ऑल राइट, ठीक हो गया बेटा। अच्छा जी, अब क्या करें, ज़रा ध्यान से प्लीज़ देखिएगा। अब ये ओपनिंग क्या है, ये ओपनिंग जो है ये आपके पास इस साइज़ की, ठीक है। अब आपने जो एक्सेल बीच में लेके आना है, आप एक्सेल लेके आना चाहते हो किस साइज़ का बेटा, इतने साइज़ का लेके आना चाहते हो, ठीक हो गया। अब आप जब इसको हीट करते हो तो ये क्या होता है बेटा, ये कम, ये एक्सपैंड होता है, ठीक हो गया। अब ज़रा प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। अच्छा, एक्सपैंड होता है तो उसके साथ जैसे ही ये ये रेड कलर का हो जाता है, जिसको आप काफ़ी ज़्यादा हीट करते हो, ठीक है। फिर इसको हैमरिंग करके इसके अंदर किसी तरह जानबूझ के घुसा घुसा देते हो उसको, किसी तरह यहाँ से और यहाँ से थोड़ा सा बाहर निकाल देते हो। अचानक इसके ऊपर ठंडा पानी फेंकते हो या इसको कूलिंग करके पानी के अंदर डिप करते हो, तो फ़ौरन से ये इस जगह पे क्या हो जाता है बेटा, परमानेंट फिक्स हो जाता है, ठीक हो गया। तो बस आपको याद करना है कि thermal expansion यहाँ यूज़ हो जाती है, इतना ही मुश्किल बात नहीं है। नेक्स्ट, ये जो टॉपिक है Bimetallic strip का बेटा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बाय से नज़र आ रहा है कि बाय स्टैंड फॉर बेटा two, okay, strip stand for metallic strip मतलब मेटालिक की बड़ी बड़ी प्लेट्स, इजी, छोटी भी हो सकती हैं, ज़रूरी नहीं बड़ी प्लेट्स हों, ठीक हो गया। तो बाय स्टैंड फॉर बेटा टू, Bimetallic Strip मतलब दो प्लेट्स आपने रख ली हैं। क्या करने के लिए आपको यूज़ करनी है कुछ इस तरह के आपकी डिफरेंट जो हाउस होल्ड एप्लीकेशन है बेटा, वहाँ पे आप ये यूटिलाइज कर सकें, ठीक हो गया। अब चलते हैं हम इस टॉपिक को समझने, और याद रखिएगा ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है बेटा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपने बहुत ही ध्यान से समझना है। नो बेटा ध्यान से देखिएगा प्लीज़। मैंने Bimetallic Strip यूज़ की और कुछ इस तरह करके मैंने एक शेप बना ली। ये शेप क्या हुई बेटा, एक दफ़ा दोबारा देखिएगा कि जो ऊपर वाला पार्ट है ये मेटल ए का है, that's mean ये किसी और मेटल का है। नीचे वाला बेटा जो पार्ट है ये किसी और मेटल का है, इसलिए इसको नाम दिया गया है मेटल ए मेटल बी, ठीक हो गया बेटा। आ, इसको यहाँ पे हमने वेल्ड करके ज्वाइन कर दिया गया या नट लगा के या किसी तरह वो बैजेस वगैरह लगा के इसको बेटा फिक्स कर दिया गया, ओके। ये एंड कौन सा है बेटा, बोलो शाबाश, फ्री एंड है, डन। ऊपर वाला कौन सा पॉइंट है, कॉन्टैक्ट पॉइंट है। और आप इमेजिन करो कि आप अगर सर्किट कंप्लीट करना चाहते हो करंट के फ्लो के लिए या किसी भी पर्पस के लिए, तो आपको ये क्या, ये जो, ये जो स्ट्रिप्स हैं बेटा, ये क्या करवानी है, ये बेंड करवानी है, यहाँ तक पहुँचानी है, ताकि आपका जो कनेक्शन है वो बड़ी आसानी से क्या हो जाए बेटा, बड़ी आसानी से प्रॉपर उसके साथ कनेक्ट कर जाए कॉन्टैक्ट पॉइंट के साथ। ठीक हो गया। क्यों करवाना है, सवाल ये पैदा होता है, कोई भी एप्लीकेशन हो सकती है, आप करंट का सर्किट फ्लो करवाना चाहते हो, आप कोई फायर अलार्म बना रहे हो उसके लिए यूज़ करना चाहते हो, आप कोई आयरन जो आपके घरों में है कपड़े प्रेस करने के लिए, आप उसमें ये यूटिलाइज कर सकते हो। कैसे यूटिलाइज करेंगे हम सब पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ओके, तो परेशान नहीं होना आप लोगों ने। ओके, तो जैसे ही बेटा इसको हीट करता हूँ तो जस्ट because के सॉलिड में thermal expansion हो जाती है, तो यही जो आपको Bimetallic strip नज़र आ रही है जिसमें दो डिफरेंट मटेरियल्स बेटा लिए हुए हैं, ये अपने पाथ से बैंड करके किधर चली जाती है, ऊपर कनेक्ट कर जाती है। तो पहला इंपैक्ट मैंने Bimetallic strip का आपके जहन तक पहुंचा दिया कि हमने दो मेटल्स को इस तरह से ज्वाइन किया है और इनको नट लगा दिए, फिक्स कर दिया, इनको हीट प्रोवाइड की बेटा, हीट प्रोवाइड की, तो यही जो मेटालिक स्ट्रिप थी जो इस तरह थी, ये किस तरह हो गई, ऐसे बेंड करके किधर पहुंच जाती हैं, ऊपर कॉन्टैक्ट पॉइंट के साथ, किसी न किसी पॉइंट के साथ जो हमारा सोर्स पॉइंट होगा उसके साथ मीट कर जाती हैं। ठीक हो गया बेटा। अब Bimetallic strip, that's mean कि आपने टू मटेरियल्स को सिलेक्ट करना है। तो आपके पास पेपर के मुताबिक मुझे ये चार मटेरियल ही नजर आए हैं जो कि बायोमेटालिक में यूज हो रहे थे बेटा। एक मटेरियल है brass, then copper, then steel, then iron. अब बेटा होता क्या, जरा प्लीज ध्यान से समझिएगा। आपने इन दोनों में से कौन सा मटेरियल सेलेक्ट करना है, कोई से दो मटेरियल सेलेक्ट करने हैं। अगर मैं ब्रास की प्रॉपर्टी की बेटा बात करूं तो इसमें सबसे ज्यादा thermal expansion देखने को मिलती है। That's mean जब इसको हीट करोगे तो ये सबसे ज्यादा क्या होता है, इसकी लेंथ में इंक्रीमेंट आता है और ये बेंड हो जाता है। ऑल राइट, ठीक हो गया। तो आपने समझना है thermal expansion में जब भी वर्ड बोलूंगा that's mean वो मटेरियल उसकी लेंथ में इंक्रीमेंट हो जाता है, या वो अपने अप, ऐसे सीधा होगा तो वैसे बेंड हो जाएगा। आपको पता है ना चीज़ें जब हीट अप होती हैं तो वो अपने शेप को चेंज कर लेती हैं। ठीक हो गया। ओके, दूसरे नंबर पे बेटा जो मटेरियल बड़ा सूटेबल मटेरियल है मेरे पास वो है कॉपर। तो कॉपर की भी प्रॉपर्टी है कि वो thermal expansion का फिनोमेना दिखाता है बेटा, लेकिन ब्रास की निस्बत ये इतना ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली नहीं है, ये इतना ज़्यादा बेंड नहीं होता एज कंपेयर टू ब्रास। हो जाता है लेकिन एज कंपेयर टू ब्रास नहीं होता, ब्रास सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, ब्रास से पीछे भी एक मटेरियल एल्यूमिनियम है, लेकिन फिलहाल आप इन चारों को ही समझ लें। कॉपर जो है बेटा, इसके बाद स्टील आता है, तो स्टील का जो बिहेवियर है वो ब्रास और कॉपर की निस्बत कोई अच्छा नहीं है। ब्रास और कॉपर सपोर्टिव है, thermal expansion हो जाती है इनमें, स्टील में इन दोनों से कम होती है, इसके साथ साथ आयरन में इन दोनों, इन तीनों से सबसे ज़्यादा कम होती है। सो बेटा आपको Bimetallic strip बनाने के लिए दो मटेरियल्स चूज करने होते हैं। नंबर वन, या आप ले लो ब्रास और कॉपर ले लो, या आप ब्रास और स्टील ले लो, या आप ब्रास और आयरन ले लो। मैं कहना क्या चाहता हूँ, कहना बेटा मैं ये चाहता हूँ कि एक मटेरियल आपने राइट साइड से चूज करना है, कोशिश करो स्टील और आयरन चूज कर लो, और एक मटेरियल आप ब्रास और कॉपर यूज कर, ब्रास और कॉपर में से कोई एक मटेरियल आप पिक कर सकते हो। ठीक हो गया। सो अगर आप बुक में देखेंगे बेटा तो हो सकता है वहां पे कॉपर और आयरन की Bimetallic strip बनी हो, गूगल पे चेक करेंगे तो आपको ब्रास और स्टील की बनी होगी, पास पेपर में चेक करोगे तो आपको ब्रास और स्टील का भी नाम नजर आ जाएगा। ऑलराइट बेटा, सो मैं क्या कह रहा हूँ, आपने दो मटेरियल्स को सिलेक्ट करना है। नंबर वन, ब्रास को करोगे तो फिर कॉपर स्टील आयरन में से किसी को भी कर लो, कॉपर को करोगे तो स्टील और आयरन में से किसी को कर लो। इजी होता जा रहा है, I hope so बेटा। क्यों ऐसा कर रहा हूं, अब हम इस पे बात करते हैं। तो बेटा एक जो मटेरियल है वो मैंने किसका ले लिया जी, मैं यहाँ पे आपको सब दोबारा समझा देता हूँ। एक मटेरियल बेटा मुझे कौन सा लेना है जिसकी thermal expansion ज़्यादा है। सो कौन सा लूँ, क्या कहते हैं आप, ब्रास या कॉपर? सो चले आपके आसानी के लिए मैं ब्रास ले लेता हूँ। क्यों? क्योंकि ब्रास में सबसे ज़्यादा thermal expansion देखने को मिलती है बेटा। सो याद रखिएगा, की पॉइंट दे रहा हूँ कि आपका bimetallic strip में ऊपर वाला bimetallic strip की जो स्ट्रिप है वो वो मटेरियल की होती है जिसकी thermal expansion सबसे ज़्यादा होती है, या as compare to the lower material ज़्यादा होती है। इजी हो गया। सो बेटा मुझे बताइए कि कौन सा मटेरियल मैंने चूज किया, ब्रास। तो मुझे ब्रास की कौन सी लेयर लगानी पड़ेगी बेटा? मुझे ब्रास की लेयर लगानी पड़ेगी the upper one, the top post. Clear हो गया, जिसको मेटल ए का नाम दिया गया। अब नीचे वाली जो बेटा लेयर है इसमें आपकी मर्जी है, आप इसमें स्टील लगा लो, आप इसमें कॉपर लगा लो, आप इसमें आयरन लगा लो। तो ज़्यादा बेहतर ये है कि आप इसमें स्टील या आयरन यूज़ करो। सो बेटा आपके सामने मैंने क्या किया है, ब्रास को सिलेक्ट कर लिया है मेटल ए, और इसकी मैंने टॉप लेयर लगा दी है, और इसके साथ साथ स्टील की मैंने बेटा सेकंड लेयर लगा दी है। अब जब इनको हीट किया जाता है तो बेटा याद रखिएगा कि जो ब्रास है ये ज़्यादा एक्सपैंड करता है और जो स्टील है ये कम एक्सपैंड करता है। जी बेटा जी। सो मटीरियल है, अब ये बातें आप लोगों ने लिख लेनी है as it is. So material, एक दफ़ा मैं हट जाता हूँ ताकि आप ये छुपे ना आपकी स्लाइड जो है, ठीक है जी बेटा जी। Materials having high thermal expansion, material जिनकी thermal expansion ज़्यादा होती है, आपने क्या करना है, वही उसी की कौन सी लेयर बनानी है, अपर लेयर बनानी है। Is it okay? इसको एज it is लिख लीजिएगा, ये मैंने समझा दिया आपको। Greater the expansion of the material upon heating, greater will be the contraction. So जिस मटेरियल की जितनी ज़्यादा expansion होगी बेटा, जब उसको ठंडा करोगे तो उसकी उतनी ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन भी होगी। डन। सो इसको ऐसे समझो कि दो लेयर्स लगा दी मैंने, इजी हो गया बेटा। The top most brass, the lower one steel. इसको जैसे मैं बेंड कर रहा हूँ तो आप देख रहे हो, हालांकि मेरी जो सेकंड फिंगर है, जो third finger, second finger, second finger है, ये ज़्यादा साइज में बड़ी है, लेकिन उसके बावजूद भी आपको जैसे ही मैं बेंड करूंगा तो आपको ये दोनों सेम साइज के नजर आ रहे हैं। Is it okay? ठीक हो गया। तो कॉपीज को जब आपके पास जो नोटबुक है या टॉपिकल्स हैं उनको बेंड करो तो नीचे वाली जो लेयर है वो ज़्यादा साइज में आपको नजर आ जाएगी, ऊपर वाली लेयर आपको कम साइज, लेकिन अगर उनको सीधा करोगे तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। ठीक हो गया बेटा। लेकिन अगर ऊपर वाली लेयर ज़्यादा एक्सपैंड होगी तो अपॉन बेंडिंग वो सेम साइज की हो जाएगी, दोनों सेम साइज के रहेंगे। ऐसा नहीं होगा कि एक ज़्यादा आगे निकल जाएगी एक कम आगे निकल जाएगी। जब दोनों बेंड होंगी बेटा तो वो दोनों सेम डिस्टेंस और सेम साइज को अप्रोच कर लेंगे। लेकिन किसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेंशन होगी? ऊपर वाली लेयर में। I hope so बेटा ये आपने लिख लिया होगा। और आसान करते हैं। Now listen please बेटा, ये चेक कीजिएगा, हमने किस मटेरियल की बना ली? बोलो शाबाश, कॉपर की बना ली, देन किसकी बना ली? आयरन की बना ली। सो बिफोर हीटिंग ये बिल्कुल स्ट्रेट है बेटा, आफ्टर हीटिंग क्या हो गया है, ये इस तरह करके बेंड हो गई है। सो नीचे वाली लेयर कम एक्सपेंड करेगी, ऊपर वाली लेयर बेटा जी ज़्यादा एक्सपेंड करेगी। ठीक हो गया। I hope so ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। सो ये जो वर्डिंग है इनको ज़रा लिख लीजिएगा, ये भी आपने देख लेना है। और हम बेसिकली करना क्या चाहते हैं, हम ये देखना चाहते हैं कि ये थर्मल, ये जो कॉन्टैक्ट है, हम जो कॉन्टैक्ट करवाना चाहते हैं ना किसी दो चीज़ों के दरमियान, तो वो हम अपने कंट्रोल में कॉन्ट्रैक्ट रखना चा-, कॉन्ट्रैक्ट कह रहा हूँ, सॉरी, कॉन्टैक्ट रखना चाहते हैं। ठीक हो गया। हम जब मर्जी चाहें वो जो कॉन्टैक्ट है जिससे सर्किट कंप्लीट होगा, जिससे आपकी जो एप्लीकेशन है वो वर्किंग में आएगी, हम जब चाहें वो कनेक्शन ब्रेक हो गए, हमारी एप्लीकेशन ऑफ हो जाए, हम जब चाहें वो कनेक्शन कंप्लीट हो जाए और हमारा जो, अ, वर्किंग मॉडल है वो वर्किंग करना शुरू हो जाए। सो बेटा जी ज़रा एक दफ़ा ध्यान से देखिएगा, ये तो I hope so कि आपको समझ आ गई होगी। हाई मेटल स्ट्रिप है, मूव करोगे तो ये देखो कनेक्शन बेटा ब्रेक हो गए, वैसे कनेक्शन आपके कंटिन्यूसली, अ, मीट किए हुए हैं, ये यहाँ पे इन कॉन्टैक्ट है दो चीज़ें। ओके, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है बेटा। जब नॉर्मल है तो दोनों स्ट्रेट है, हीट करोगे तो ब्रास ज़्यादा बेंड हो गए, जो चीज़ ज़्यादा बेंड होगी वो नीचे की तरफ बेंड हो जाएगी। ठीक हो गया, इजी हो गया ना, बात समझ आ गई। ओके, जैसे मैंने आपको, आपको ये समझाया, ये, ये, ये चेक करें, ये बेंड हो गई है तो नीचे की तरफ बेंड हो। ओके, अब इसको मैं ठंडा करता हूँ, अब किधर बेंड हो जाएगी ये बेटा, ऐसे ऊपर की तरफ बेंड हो जाएगी। मेरी ये फिंगर्स इतनी ज़्यादा बेंड नहीं हो सकती, लेकिन आप यहाँ पे देख लें बेटा, ये चेक करो तो आपको सबसे ज़्यादा कंट्रैक्शन किस में नजर आएगी, ब्रास में नजर आएगी। एक्सपेंशन किस में नजर आई, ब्रास में नजर आई। स्टील किस लिए यूज हो रहा है, स्टील सिर्फ सपोर्ट देने के लिए यूज हो रहा है। ओके हो गया, ओके। सो अब हम यूज, अ, नेक्स्ट वीडियो में, अ, नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह देखते हैं कि बाई मेटालिक किस तरह मटेरियल यूज़ होता है हमारी डिफरेंट एप्लीकेशंस के लिए बेटा। सो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।